हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू लवली मॉम्स वित कनिका बहुत बहुत सवागत है आपका मेरे इस चैनल पे तो अकसर ही कहा जाता है कि प्रिग्नेंसी के टाइम पे अगर आपका पेट एकडम गोल होता है आगे की और होता है तो आपको गल होने वाली है और इसके ऑपोजिट अगर आपका पेट जो है लंबान में होता है आपका पेट जो है नीचे की और जुका हुआ होता है तो आपको बेबी बॉय होने वाला होता है तो आईए जानते हैं इस सिम्टम के पीछे की सच्चाई तो as per my experience मेरे बेबी गर्ल के टाइम जो मेरा स्टमक था वो एकडम रा अबरान में था तो क्या स्टमक पीट जो होने का कोई लिंक नहीं होता है आपने एक्सपीरियंस से देखा हिएक है कि मेरे मों यह सारे शीम्टम स्टम बेबी बॉय वाले थे मेरे पडाम से जाधा व्लाएं ता मेरे पीट पेट जाए बीनी था मेरा पेट जो था नीचे की और जुका हुआ था तो फ्रेंट्स आपको आपको इस वीडियो के थूँ इस सिम्टम की सचाही पता चली हो कि यह सिम्टम में 100% सचाही नहीं है कि जिन लेडी का पेट जो है ओल होता होगा नीचे की और होता होगा उनको बेबी बॉय भी हुआ होगा पट मेरे कर्स में तो बेबी गॉल हुई है